हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में, जिसके माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसा आपके IPPB अकाउंट से तेईस रुपया साठ पैसा कट रहा है। इसके बारे में डिटेल में इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। सो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको अपने खाते का स्टेटमेंट दिखा देता हूं, जहां पर तेईस रुपया साठ पैसा कटा हुआ है। इसके लिए सबसे पहले हम अपना IPPB mobile banking app को ओपन करेंगे, जिसके लिए आपको इस एप्लीकेशन का फोर डिजिट का एम पिन फिल करना होगा। नेक्स्ट हम अपना एम पिन फिल करेंगे। देखिए, आपके IPPB mobile banking app का होम स्क्रीन ओपन हो गया। नेक्स्ट हम mini statement को सेलेक्ट करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि 2 अक्टूबर 2023 को मैंने अपने IPPB अकाउंट में aeps के माध्यम से आठ हज़ार रुपया कैश डिपॉजिट किया था। इसके तुरंत बाद 2 अक्टूबर 2023 को ही मेरे अकाउंट से तेईस रुपया साठ पैसा कट गया है aeps रोनस चार्जेस के फॉर्म में। सेम उसी प्रकार 3 अक्टूबर 2023 को जब मैंने अपने IPPB अकाउंट में addhar enabled payment system के माध्यम से आठ हज़ार रुपया डिपॉजिट किया हूं, तो उसके तुरंत बाद aeps charges के फॉर्म में तेईस रुपया साठ पैसा मेरे IPPB अकाउंट से कट गया है। नेक्स्ट हम जानेंगे कि यह कैसा चार्ज लग रहा है और कैसे हम इस चार्जेस से बचेंगे। इसके लिए मैं आपको IPPB के एक नए अपडेट के बारे में बता देता हूं, जो कि इस प्रकार है। देखिए, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है aeps issuing transaction charges, मतलब कि अब आपके IPPB अकाउंट से 1 दिसंबर 2022 के बाद से अगर अपने खाते से aeps के माध्यम से आप कैश विड्रॉल करते हैं या फिर कैश डिपॉजिट करते हैं या फिर अपने खाते का mini statement देखते हैं, तो उसके लिए अब आपको चार्ज देना पड़ेगा। अगर आप जो लिमिट प्रोवाइड की गई है बैंक के माध्यम से उसे क्रॉस करते हैं, मतलब कि अब आप केवल एक ही ट्रांजैक्शन, चाहे वो कैश डिपॉजिट या फिर कैश विड्रॉल या फिर mini statement देख सकते हैं अपने खाते का एक महीने में। अगर आप इस लिमिट को क्रॉस करते हैं तो डाउन साइड जो चार्जेज मेंशन किए गए हैं उस चार्जेज को देना पड़ेगा। जैसे कि अगर आप अपने खाते से कैश विड्रॉल या फिर कैश डिपॉजिट करते हैं AEPS के माध्यम से, उसके लिए बीस रुपया प्लस जीएसटी आपको देना पड़ेगा, जो कि तेईस रुपया साठ पैसा होता है। और अगर आप AEPS के माध्यम से mini statement देखते हैं तो उसके लिए आपको पाँच रुपया प्लस जीएसटी आपको अपने बैंक को as a AEPS issuing transaction charges के फॉर्म में देना पड़ेगा। मतलब कि अब आप केवल महीने में एक ही बार कैश withdraw कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट कर सकते हैं या फिर mini statement देख सकते हैं AEPS के माध्यम से। अगर आप एक से अधिक बार अपने अकाउंट से इन प्रकार की सुविधाओं का लाभ लेते हैं तो आपको जो नीचे चार्जेज मेंशन किए गए हैं वह चार्जेज आपको अपने बैंक को देना पड़ जाएगा। एट लास्ट अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। So thanks for watching this video.